तो जब भी हम होटल या रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं तो हमारी लिस्ट में सबसे पहले जो चीज़ होती है वो होती है dal makhani, क्योंकि dal makhani तो हर किसी को पसंद होती है। तो चलिए आज इस dal makhani को घर पे कैसे बनाते हैं सीख लेते हैं। dal makhani घर पे बनाने के लिए सबसे पहले हमें मेज़रमेंट के लिए कोई कप या कटोरी सेट कर लेना है और अब हमें लेनी है यहाँ पे उड़द की दाल। तो उड़द की जो छिलके वाली साबुत दाल होती है, देखने में कुछ ऐसी लगती है, यही दाल हमें यहाँ ले लेनी है। तो हमने ली है यहाँ दो कप उड़द की दाल। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमें लेना है राजमा। तो जो कश्मीरी रा, राजमा होता है लाल वाला, वो बिल्कुल नहीं यूज़ करना है हमें यहाँ पर। तो हमें यहाँ लेना है ये चित्ती वाला राजमा, क्योंकि होटल और रेस्टोरेंट में यही वाला राजमा यूज़ होता है dal makhani बनाने के लिए। तो राजमा हमारी dal makhani को देगा बहुत ही अच्छी बाइंडिंग, बहुत ही अच्छा टेक्सचर। तो दाल को मैंने पहले से ही तीन से चार घंटे सोक करके रख लिया था। आप इसको तीन से चार घंटे ज़रूर सोक करें तो दाल हमारी बहुत अच्छी बन के तैयार होती है। दाल हमारी सोक हो चुकी है और बहुत अच्छे से ये सोक हुई है, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये ऐसे दबाने से टूट रही है। तो अब हम इसको एक कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सारी दाल को हम कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जो तरीका आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, होटल और रेस्टोरेंट वाले बिल्कुल यही करते हैं, बहुत ही ऑथेंटिक तरीका है। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखना। राजमा भी डाल देंगे, इसको मिक्स करेंगे और साथ ही ऐड करना है हमें यहाँ पानी। तो पानी इतना डालना है कि दाल हमारी अच्छे से डूब जाए और आधा या पौना इंच तक पानी ऊपर रहना चाहिए। अब हमें डालना है यहाँ पर बहुत ही टेम्पटिंग कलर के लिए, जिससे कि हमारी dal makhani बहुत ही टेम्पटिंग कलर है, उसके लिए इसी स्टेज पर हमें डालना है यहाँ पर देगी मिर्च या काश्मीरी लाल मिर्च। साथ ही डाल देना है स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच कुकिंग ऑयल। और बहुत ही ज़्यादा ऑथेंटिक तरीका शेयर करने वाली हूँ, इसलिए आपको बता रही हूँ कि यहाँ हमें डालना है छः से सात लहसुन की कलियाँ। होटल वाले बिल्कुल यही मेथड करते हैं, इसी स्टेज पे वो डालते हैं यहाँ पर लहसुन की कलियाँ। तो अब हमें कुकर में चार से पाँच सीटी लगा लेनी। कितनी सीटी लगानी है, ये पानी कैसा है आपके यहाँ उस पर डिपेंड करता है। तो चार फ्रेश टमाटर ले लेने जिसकी हमें प्यूरी बना के तैयार करनी है। टमाटर एकदम फ्रेश होंगे तो हमारी प्यूरी बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। अब यहाँ हमने लिया है एक कढ़ाई। तो बाहरी तले का आप कोई भी पैन ले सकते हैं या फिर कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं dal makhani बनाने के लिए। सबसे पहले उसमें डालेंगे हम एक से दो चम्मच कुकिंग ऑयल और उसके बाद हम डालेंगे यहाँ तीन चम्मच बटर। कुकिंग ऑयल इसलिए डाला है जिससे कि हमारा बटर यहाँ पर जले नहीं। बटर पहले डाल देते तो हमारा बटर जल जाता। बटर जैसे ही बहुत अच्छे से गर्म हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा, इसमें हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको अच्छे से भून लेना है।
अदरक लहसुन का पेस्ट जैसे ही हमारा अच्छे से भुन जाएगा, यहाँ हम डालेंगे फ्रेश टमाटो प्यूरी जो हमने घर में बना के तैयार की है। लेकिन अगर आपके पास टमाटर नहीं है और टमाटर प्यूरी नहीं बन पा रही है तो आप टिन वाली प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं जो कि होटल रेस्टोरेंट में यूज़ होती है। लेकिन अगर फ्रेश हो तो वो ज़्यादा बेस्ट होती है। साथ ही डालेंगे यहाँ पर फिर से डालना है हमें एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर या फिर देगी मिर्च, जो आपके पास हो आप वो डाल दीजिए। इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। इसमें इस स्टेज पर काश्मीरी लाल मिर्च डालने का हमारा एक ही मकसद है, जिससे कि हमारी dal makhani में बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग कलर आए। तो चार सीटी लगाने के बाद दाल को चेक कर लेते हैं। तो दाल भी हमारी बहुत अच्छे से कुक हो चुकी है। बस इतना भर तक हमें इसको पकाना था, बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है हमें इसको यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं बस इतना भर तक हमें दाल को यहाँ पकाना है। तो हमने इसको चार सीटी में पकाया। आपके यहाँ कैसा पानी आता है या फिर आपका कुकर कैसा है, इस पर डिपेंड करता है कि आपको कितनी सीटी लगानी है। आप बीच में एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। तो टमाटर भी बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। तो इसी स्टेज पर डालेंगे हम दाल। दाल डालने के बाद इसको काफ़ी अच्छे से मिक्स करना है। लो फ्लेम कर देना है हमें यहाँ पर। लो फ्लेम पे अब हमें ये सारा प्रोसेस करना है, मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो दाल को अच्छे से मिक्स करेंगे और अब लेंगे हम यहाँ पर कोई भारी तले का चमचा या फिर घोटनी भी कह सकते हैं। ये सबसे मेन प्रोसेस होता है dal makhani बनाने के लिए, सबसे मेन प्रोसेस यही होता है। तो यहाँ मैंने एक बहुत ही भारी तले का चमचा ले लिया है, जिसको हम लेडल बोलते हैं। चमचा लेने लेने के बाद हमें चमचे को ऐसे प्रेस करते हुए उसको ऐसे घुमाना है जिससे कि दाल हमारी अच्छे से घुट जाए। दाल को हमें यहाँ पर घोटना है, क्योंकि दाल में जो हमने राजमा डाला है उसके हमें चंक्स नहीं दिखने चाहिए, बस उसका फ्लेवर आना चाहिए और उसकी बाइंडिंग आनी चाहिए हमारी दाल में। होटल और रेस्टोरेंट में बिल्कुल यही तरीका यूज़ करते हैं। तो दाल को आपको कितना थिक रखना है, कितनी पतली रखनी है, टोटली आप पे डिपेंड है, राइस के साथ खाना चाहते हैं या कुलचे और चपाती के साथ। लेकिन अगर आप दाल में जब भी पानी ऐड करें, आप पतली करना चाहते हैं, तो आप उसमें हमेशा गर्म पानी का यूज़ करें, जिससे कि कुकिंग प्रोसेस बिल्कुल भी रुकना नहीं चाहिए। तो अब हम यहाँ पर इसी स्टेज पर ऐड करेंगे एम डी एच का दाल मखनी मसाला, क्योंकि दाल मखनी बनाने में किसी भी मसाले का इस्तेमाल नहीं होता है, तो इसलिए हम यहाँ इस्तेमाल करेंगे एम डी एच का दाल मखनी मसाला। तो दो चम्मच मैंने यहाँ ऐड कर लिया है और इसको फिर से बहुत अच्छे से मिक्स करना है, यानी कि दाल को हमें वापस से फिर से घोटते रहना है, क्योंकि इसमें हमें राजमा के चंक्स नहीं दिखने चाहिए। साथ ही डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालते हुए आप एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जब हमने दाल को बॉईल किया था तब भी हमने दाल में नमक ऐड किया था, तो नमक उसी हिसाब से आप डालें।
तो राजमा को हमें बस ऐसे ही घोटते रहना है, क्योंकि सबसे मेन प्रोसेस dal makhani बनाने का यही होता है। dal makhani हमारी ऑलमोस्ट बनने वाली है, तो लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे अमूल फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास अमूल फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप जो घर में दूध की मलाई होती है, फ्रेश मलाई, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको आपके साथ होटल वाला ऑथेंटिक तरीका शेयर कर रही थी, इसलिए मैंने आपके साथ अमूल फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल किया है। तो दाल को हमें ऐसे घोटते रहना है और क्रीम डालने के बाद हमें गैस का फ्लेम बंद कर लेना है। तो बहुत ही लाजवाब हमारी dal makhani बन के तैयार है, जिसको मैंने हरे धनिया और क्रीम के साथ गार्निश कर लिया है और इसको मैंने सर्व किया है यहाँ पर नान के साथ। तो dal makhani की recipe कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलती है एक और नई रेसिपी के साथ। Bye bye.